दोस्तों, मैं आज शेयर कर रही हूँ एकदम फुल प्रूफ recipe malai kofta की। आधे घंटे में आप बना के तैयार कर लेंगे, ना कुछ भूनने का झंझट, ना ज़्यादा Butter और घी। आइए देखते हैं क्या करना है। बस एक कढ़ाई में आपने सबसे पहले डालना है प्याज। जी हाँ, बिना किसी तेल के सीधा प्याज डालिए। फिर डालिए अदरक और लहसुन। उसके बाद आप डालिए इसमें टमाटर। जी हाँ, जैसे काटने का मन करे वैसे ही काट दीजिए, क्योंकि हमें इसे कुछ भी ना भूनना है ना कुछ करना है। फिर डालेंगे हम खड़े मसाले, जिसमें है मेरे पास तेज़पत्ता, छोटी इलायची, लौंग और दालचीनी। फिर मैंने 20 टुकड़े लगभग काजू के ले लिए हैं, वो डाल देंगे इसमें। उसके बाद दोस्तों हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी, थोड़ा सा नमक और इसे हम ढक कर पकने के लिए रख देंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने तो इसमें ना Butter डाला है ना कुछ मलाई डाली है, gravy कैसे अच्छी बनेगी? तो यही तो जादू है, देखते रहिए, मैं आपको आगे की टिप्स बताऊंगी। तो 10 से 12 मिनट के बाद ये देखिए बन, बन के बिल्कुल तैयार है, काजू एकदम गल चुके हैं। अब हम चलते हैं कोफ्ते की तरफ। तब तक आप ठंडी होने के लिए gravy को रख दीजिए। कोफ्ते के लिए मैंने पनीर लिया है, पनीर को मैंने घिस लिया है, उसमें डाली है काली मिर्च और नमक और एक उबला हुआ आलू जो मैंने घिस के ले लिया। इस मिक्सचर को आप अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर हम इसकी बॉल्स बनाएंगे। अब बारी आती है दोस्तों stuffing की। तो stuffing करने के लिए मैंने कुछ काजू के टुकड़े, थोड़ी सी किशमिश और इलायची का पाउडर ले लिया है। इसमें आप थोड़ा सा ग्रेटेड पनीर और आलू का मिक्सचर मिला लें, जिससे कि वो एक साथ आ जाए। फिर आप दोस्तों एक चम्मच की मदद से थोड़ा सा मिक्सचर अपने हाथ में लीजिए, उसमें बीच में एक डिप्रेशन या एक गड्ढे की तरह आकार दीजिए। फिर बीच में अपनी stuffing को फिल कीजिए और इसे एक नींबू की शेप का आकार देते हुए, मतलब गोल आकार देते हुए, इसे अपने हाथों के बीच में एक गोल आकार देते हुए रोल कर लीजिए। फिर हम इसके ऊपर कोटिंग करेंगे कॉर्नफ्लावर की, जिससे ये फटेंगे नहीं तेल में और एक बहुत ही सुनहरा गोल्डन रंग आ जाएगा इन पर। तो ऐसे ही करके आप अपनी सारी malai kofta की बॉल्स तैयार कर लीजिए। तो ये रही मेरी gravy जो कि ठंडी हो गई है, इसे मैं पीस लूँगी। एक बात का ध्यान रखें, आप इसमें से तेज़ पत्ता ज़रूर निकाल दें। Gravy के लिए मैंने थोड़े से ऑयल में अपना Butter डाला है। Butter में मैं कुछ मसाले डालूंगी, जैसे कि कश्मीरी लाल मिर्च। अब ये है टिप नंबर 2 कि जो कश्मीरी लाल मिर्च है वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है रंगत के लिए। फिर हम डालेंगे Dhaniya powder और थोड़ी सी हल्दी। फिर दोस्तों धीमी आंच पे इन मसालों को आप आधे मिनट के लिए भून लीजिए और फिर उसके बाद जाएगी इसके अंदर एक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च डालने से हल्का सा तीखापन आता है gravy में। फिर हम डालेंगे इसमें ये हमारी gravy जो हमने तैयार कर ली थी पीस के। इसे आप किसी छन्नी की मदद के थ्रू छान लीजिए। ये देखिए एकदम रिच, क्रीमी और स्मूथ gravy बनके तैयार हुई है। ये जो वेस्टेज थी हमारी सारी, इसे हम फेंक देंगे। तो अब चलते हैं बॉल्स फ्राई करने। तो ये जो हमारी कोफ्ता की बॉल्स थी, इसे हम मीडियम हाई आंच पे फ्राई कर लेंगे। दोस्तों याद रहे, आप इन बॉल्स को जब तलने के लिए डालें, इन्हें टच ना करें, सिर्फ ऑयल स्प्लैश करें आसपास से। तो देखिए गोल्डन ब्राउन बॉल्स तल के तैयार हैं। एंड में आप डालेंगे इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी और हमारी fresh cream यानी कि मलाई, जो घर की मलाई होती है वही।
और बस उसके बाद आप प्लेटिंग कर लेंगे। देखिए कितना टेस्टी, लाजवाब, एकदम restaurant style malai kofta बनके तैयार हुआ है। दोस्तों, ये malai kofta की रेसिपी सबसे इजी रेसिपी है। आप इसे चाहें तो बटर नान के साथ या नान के साथ एंजॉय कीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.